shree shivay namastubhayam। दर्शकों, आज हम आपको एकादशी व्रत के 18 महत्वपूर्ण नियम बताएंगे जो कि पूजनीय श्री pandit pradeep ji mishra द्वारा कहे गए हैं। और यह 18 महत्वपूर्ण नियम आप अपने एकादशी व्रत के लिए करेंगे तो आपको एकादशी व्रत का पूरा पूरा फल प्राप्त होगा और आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं सभी पूर्ण होंगी। पहला नियम है, अगर आप एकादशी का व्रत रखते हैं तो एक दिन पहले ही आपके मन में भक्ति का संचार होना चाहिए। आप एक दिन पहले ही अपने मन में ठान लें कि हमारा कल एकादशी व्रत है, इसलिए आपके मन में भक्ति का भाव एक दिन पहले से आ जाना चाहिए। दूसरा है, एकादशी के एक दिन पहले जब आप भोजन ग्रहण करें शाम के वक्त, तब उस भोजन में ऐसा भोजन ग्रहण करें जिससे आपकी एकादशी ना बिगड़े, यानी कि आपको सात्विक भोजन ग्रहण करना है, चावल ग्रहण नहीं करना है, ना ही लहसुन प्याज का इस्तेमाल करना है और ना ही मदिरा मांस का सेवन करना है। आपको एक दिन पहले ही एकादशी का पालन करना है। अगला नियम है, आप इस बात का ध्यान रखें, जिस दिन आपका एकादशी का व्रत हो उस दिन आप किसी भी फूल या पत्ती को ना तोड़ें, किसी भी वृक्ष की डाली, फूल, पत्ती कुछ भी ना तोड़ें। आप यही प्रयास कीजिएगा कि एकादशी वाले व्रत के दिन आप किसी भी पत्ती फूल को ना तोड़ें, वृक्ष को हाथ ना लगाएं। चौथा नियम है, एकादशी के दिन अगर आपका व्रत है तो आप भूल से भी अपने घर में डब्बे में रखी हुई रोटी गाय को बिल्कुल ना दें। आप गाय को व्रत का ही फलाहार दें, कोई फल दे दें या फिर ऐसी वस्तु दें जो व्रत में खाने वाली हो। जो आप व्रत में खाते हो वही आप गाय को दें, भले ही थोड़ा सा भाग दें, लेकिन गाय को फल या फिर फलाहार में से उसका हिस्सा जरूर दें। पांचवा नियम है, आप एकादशी के दिन अपने मन में ओम नमः शिवाय या फिर आपका गुरु मंत्र या फिर shree shivay namastubhayam का जाप करते रहें। ओम नमो भगवते वासुदेव का जाप करें। अपने हृदय में भगवान का किसी भी रूप में नाम लेते रहें। श्री राम का नाम लें। आपके मन में भगवान का ही चित्त होना चाहिए, आपके मन में भगवान का ही भाव होना चाहिए। इसके लिए आपको बस मन में भगवान का ही नाम लेना है। भजन कीर्तन कर सकें तो मन में मन भजन कीर्तन भी कर सकते हैं। अगला नियम है, आप किसी निंदक से बात ना करें। अगर कोई ईर्ष्या भाव या निंदा की बातें करता हो उससे दूर रहें, अधिक से अधिक बचने की कोशिश करें। यदि आपके समक्ष कोई ऐसा व्यक्ति है तो बच के रहें, उससे बात करने की कोशिश ना करें। अगर भूलवश भी आप उससे बात कर लेते हैं तो उसके लिए प्रभु से क्षमा याचना जरूर मांगें। अगर मान लो किसी ने आपसे किसी की चुगली कर दी या फिर कोई ने निंदा की है तो आप तुरंत ही सूर्य नारायण को 3 बार देखें, उनके दर्शन करें और मन ही मन उनसे प्रार्थना करें, क्षमा याचना करें।
तुरंत ही आपके मन में उस निंदा का भाव चला जाएगा और आपको भगवान उस दोष से मुक्त करेंगे। अब जाकर आपको एकादशी का व्रत लगेगा। अगला नियम है, एकादशी के दिन किसी भी जीव की हत्या ना करें। छोटे मोटे कीड़े मकोड़े, मक्खी मच्छर, बहुत से ऐसे जीव होते हैं, जाने अनजाने हमारे हाथ किसी की किसी न किसी दिन हत्या हो ही जाती है, लेकिन उस दिन आप बच के रहें, थोड़ा सा प्रयास करें कि आप ऐसे जीव हत्या ना करें, किसी को भी कष्ट ना हो, बस इतना ध्यान रखें। 18 नियम में से एक नियम और है, प्रयास कीजिएगा एकादशी जब भी करें द्वादशी से जुड़ी हुई करें, दसवीं से जुड़ी हुई एकादशी ना करें, द्वादशी से जुड़ी हुई एकादशी जरूर करें। दसवीं से नहीं, दसवीं से जुड़ी हुई एकादशी व्रत कहलाती है। द्वादशी से जुड़ी हुई एकादशी पूर्ण फल प्रदान करके आपको मोक्ष की प्राप्ति देती है, आपको भगवान नारायण के चरणों में छोड़ आती है। इसीलिए एकादशी द्वादशी से जुड़ी हुई होना चाहिए। अगला नियम है, हो सकता है आप इस दिन झाड़ू ना लगाएं। प्रयास करें कि आप इस दिन घर में झाड़ू ना लगाएं, पोछा ना लगाएं। उस बीच हो सकता है कि आपके हाथ छोटे-छोटे जीव जंतु मर जाएं, इसीलिए आप प्रयास करें कि उस दिन झाड़ू ना लगाएं, किसी और व्यक्ति को बोल दें, घर के सदस्य को झाड़ू पोछा करने के लिए। अगला नियम, एकादशी का व्रत एकमात्र ऐसा व्रत होता है जिसका उद्यापन आप एक एकादशी करके भी कर सकते हैं। इसमें कोई नियम नहीं है कि आप 11, 21 या 51 या साल, 2 साल, 5 साल ऐसा करके उसका उद्यापन करें। आप एक व्रत करके ही एकादशी का उद्यापन कर सकते हैं। अगर आप एकादशी की पहली एकादशी करके ही उद्यापन कर देते हो तो आप बाद में जितनी भी एकादशी करेंगे उसका फल भी आपके खाते में जुड़ता चले जाएगा, ऐसा पूजनीय श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी का कहना है। उदाहरण दिया था उन्होंने, जैसे बैंक में खाता खुलवाते हैं तो पहले आप अकाउंट में कुछ पैसा जमा करते हैं और फिर बाद में ऑटोमेटिक उसमें आप पैसा जमा करते जाएंगे, उसका इंटरेस्ट जुड़ता जाएगा। उसी प्रकार से इसका भी ऐसा ही नियम है, आप एक एकादशी का व्रत करके आप उसका उद्यापन कर दें, बाद में आप जितनी भी एकादशी करते जाएंगे उसका पूरा पुण्य आपकी बाकी पूरा पुण्य आपके खाते में जुड़ता चला जाएगा। अगला नियम, एकादशी का उद्यापन जब भी करना है आप माघ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को ही करें, क्योंकि माघ मास सबसे बड़ा माह माना गया है और इस माघ में ही आप माघ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को ही उद्यापन करेंगे तो आपको पुण्य अधिक प्राप्त होगा। और चतुर्मास में उद्यापन नहीं किया जाता है एकादशी का, क्योंकि चतुर्मास में भगवान विष्णु शयन में रहते हैं, क्योंकि वे सो रहे होते हैं, इसलिए चतुर्मास में कभी भी एकादशी का उद्यापन नहीं करना चाहिए। अगला नियम, एकादशी के उद्यापन में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है तो 24 तरीके का नैवेद्य यानी 24 तरीके का भोजन। आप सात्विक भोजन बनाएं, चाहे तो आप हलवा, पूरी, खीर, पकोड़े, मिठाई, इस तरीके के 24 अलग-अलग आइटम आप रख सकते हैं। लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो एक ही तरीके की चीज़, एक मिठाई बनवा लेते हैं और 24 उन्हें कटोरियों में रख के भगवान को भोग लगाते हैं, लेकिन ये गलत है। आप 24 तरीके का अलग-अलग नैवेद्य भगवान को समर्पित करें, उसी से आप उद्यापन करें, क्योंकि एकादशी के उद्यापन में स्कंद पुराण में भी लिखा गया है कि 24 तरीके का नैवेद्य अलग-अलग होना चाहिए। अगला नियम, एकादशी का पूजन करके आप विधिवत मंडप लगा करके किसी विद्वान पंडितों को बुला करके आप एकादशी का उद्यापन करवाइए और हवन आप द्वादशी के दिन करवाइए। एकादशी के दिन उद्यापन का हवन नहीं होता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। आप हवन करवाएं तो द्वादशी के दिन उसका हवन करवाएं। अगला नियम है, एकादशी के दिन कभी भी चावल नहीं खाने चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। चावल आप द्वादशी के दिन खाएं और एकादशी का व्रत चावल खाकर ही खोलें। द्वादशी के दिन भोजन में सबसे पहले आप चावल खाएं, उसके बाद कोई अन्य चीज़ खाएं, उसी से आप व्रत का पारण करें। अगला नियम है, एकादशी के उद्यापन में आप 21 या 24 ब्राह्मण ब्राह्मणियों को बुलाकर उन्हें भोजन करवाएं, विधिवत उन्हें दक्षिणा के रूप में वस्त्र दान करें और भी आप अपने स्वेच्छा के अनुसार दान कर सकते हैं। यही है एकादशी के नियम। आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइएगा, इस चैनल को पहुंचाइएगा, ताकि पूजनीय श्री pandit pradeep ji mishra द्वारा कहे गए ऐसे ऐसे उपाय हैं जो हम आपको इन वीडियोस के जरिए पहुंचा रहे हैं आप तक। आप इन उपायों को करें और अपने जीवन को सार्थक बनाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। shree shivay namastubhayam.